जय हिंद दोस्तों welcome to my YouTube channel. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज हम लोग powerpoint में presentation बनाना सीखने वाले हैं, तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। अगर दोस्तों चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि कंप्यूटर से रिलेटेड सारे वीडियो आपको मिलते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, powerpoint स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले स्टार्ट बटन पर जाएंगे और टाइप करेंगे P O W E R P N T. दोस्तों शॉर्ट में और powerpoint खोलने के लिए डायरेक्टली आप यहाँ पे लिख सकते हैं P O W E R P N T, यानी आ, ये जो है एक्सटेंशन नेम होता है powerpoint का। आप पूरा नाम नहीं भी लिखें, पावर पी एन टी भी लिखेंगे तो ये hundred ten percent power point आपका ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों ऑन the screen आपके powerpoint खुल करके आ गए हैं। यहाँ से कुछ इस तरह के इंटरफेस में यहाँ से एक ऑप्शन सी ऑफिस का दिखेगा, इसको आप हटा सकते हैं, एक्टिवेशन का ऑप्शन है। अब दोस्तों powerpoint का जो मेन स्क्रीन है जो कि आपको दिख रहा होगा इसी तरह के फॉन्ट पे आपके भी स्क्रीन पे दिखेंगे। अब यहाँ पे presentation animation हम लोग कैसे डिज़ाइन करेंगे powerpoint में, ये चीज़ बारीकी से आज हम लोग समझेंगे। तो दोस्तों powerpoint में जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ से आपको होम बटन है, एक इंसर्ट है, डिज़ाइन है, ट्रांजैक्शन है, animation है, स्लाइड शो है, रिव्यू है और व्यू है। तो इसमें animation बनाने के लिए सबसे पहले आपको होम बटन पे जाना होता है और पेज को सेलेक्ट करना होता है कि आपका पेज का डिज़ाइन कैसा होना चाहिए। तो पेज यहाँ से हम लोग डिज़ाइन सेलेक्ट करेंगे तो पेज में यहाँ से हम लेआउट में जाएंगे दोस्तों, और लेआउट में ये कुछ डिज़ाइन आपको दिख यहाँ से दिख रहा होगा कि इस तरह के डिज़ाइन में आप अपने पेज को रख सकते हैं। तो इसमें कौन सा डिज़ाइन आपको बेटर लग रहा है जिसमें आप powerpoint का presentation animation ड्रॉ करने वाले हैं, उसके लिए एक डिज़ाइन यहाँ से चूज़ कर लीजिए। तो दोस्तों ये एक डिज़ाइन हम ये चूज़ कर लेते हैं जहाँ पे यहाँ पे टेक्स्ट टाइप करने के लिए दे रहा है और यहाँ पे आपको फोटोज़ वगैरह लगाने के लिए ऑप्शन दे रहे हैं, या फिर आप सबटाइटल भी यहाँ टाइप कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए हम यहाँ पे टेक्स्ट टाइप कर लेते हैं। तो अगर मान लिया जाए हम अपने कंप्यूटर के प्रचार के लिए हम व्यवस्था करते हैं यहाँ पे एक powerpoint में animation, तो यहाँ पे टाइप करते हैं W O R L D computer ज्ञान। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने वर्ड टाइप किया, world computer ज्ञान, एक जो हेडिंग है, अब इसको हेडिंग बना लेते हैं हम। दोस्तों इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है जैसा कि मैंने कर लिया लेफ्ट क्लिक के साथ में ऐसे, और आप इसका कलर यहाँ से चेंज कर लेंगे, होम बटन में ही यहाँ से बोल्ड कर लेंगे। उसके बाद साइज़ बड़ा करना हो, यहाँ से आपका इंक्रीज फॉन्ट साइज का जो ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ से हम साइज़ अपने परफेक्ट हिसाब के हिसाब से बड़ा कर लेते हैं। अब दोस्तों नीचे में हमें सबटाइटल देना है, तो सबसाइट सबटाइटल में या तो आप लिख सकते हैं या फिर आप कोई पिक्चर्स वगैरह भी लगा सकते हैं। जैसे यहाँ से पिक्चर है, क्लिप आर्ट वगैरह है। तो चलिए हम एक क्लिप आर्ट यूज़ कर लेते हैं। क्लिप आर्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कंप्यूटर का क्लिप आर्ट टाइप करते हैं, C O M P U T E R, computer लिखेंगे। यहाँ से गो बटन पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो कंप्यूटर ऐसा बना हुआ आ जाएगा। अब इसको लेफ्ट क्लिक के साथ उठा करके आप अपने पेज में डाल लीजिएगा, तो कुछ इस तरह के इंटरफेस में आपको दिख जाएंगे फ़ोटोज़। अब इसको थोड़ा सा मुझे बड़ा करना होगा दोस्तों, तो फ़ोटो को हम बड़ा कर लेते हैं अपने वर्क के हिसाब से। यहाँ पे कुछ इस तरह का दिखेगा दोस्तों फ़ोटो आपका, हम थोड़ा और बड़ा कर लेते हैं ऐसे। तो ये दोस्तों सपोज मान लिया जाए मेरी फ़ोटोज़ ये आ गई यहाँ पे।
अब जो है आपको अगला काम क्या करना है, इसमें बॉक्स को मैंने डिलीट कर दिया। तो ये आपका डिज़ाइन हो गया एक वर्ल्ड कंप्यूटर ज्ञान, और यहाँ से आपको ये दिख रहा है। यहाँ से ज्ञान में राइट क्लिक करके दोस्तों और इग्नोर कर सकते हैं, या फिर ज्ञान का स्पेलिंग जो है कि यहाँ से इग्नोर ऑल कर देते हैं, तो ये ऐसा दिखने लगेगा आपका। तो ये मेरा फर्स्ट पेज का डिज़ाइन यहाँ पे हो चुका है। अब इसको मूवमेंट देना है आपको, डिज़ाइन करना है, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, तो इसको हम थोड़ा सा बोल्ड कर लेते हैं ये दोस्तों। अब दोस्तों ये होम का वर्क हो चुका है। अब डायरेक्टली वर्क आपका डिज़ाइन का है कि डिज़ाइन में जाकर के इसका बैकग्राउंड डिज़ाइन आप चूज़ करें कि बैकग्राउंड डिज़ाइन आप कैसा रखेंगे। तो बैकग्राउंड डिज़ाइन के लिए दोस्तों हम यहाँ से बैकग्राउंड स्टाइल पे चले जाते हैं और ये स्टाइल सब दिख रहा है आपको यहाँ पे। तो कौन सा स्टाइल बेटर लग रहा है वो कोई भी स्टाइल आप ले सकते हैं। कलर्स अगर आपको लेना हो तो यहाँ से बैकग्राउंड फॉर्मेट पे जाएंगे और सॉलिड कलर में जाते हैं दोस्तों, और यहाँ से कोई एक कलर को हम चूज़ करते हैं। आ, जैसा कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों, इस तरह का कुछ कलर्स वगैरह आप चूज़ कर सकते हैं। यहाँ से ग्रेडियंट भी ले सकते हैं यहाँ से, जिसमें दो तीन कलर मिक्सअप होता है, तो ये मिक्स कलर मिल जाएगा, जिसमें लीनियर कर सकते हैं यहाँ से, रेडियल कर सकते हैं यहाँ से। ये आपका रेक्टेंगुलर है, ये पाथ है। तो इस तरह का डिज़ाइन हम अगर देना चाहते हैं तो आप यहाँ से ले सकते हैं। इसमें कलर में भी करेक्शन कर सकते हैं यहाँ से, अगर कोई कलर ऐड करना चाहे तो इस तरह का, और यहाँ से क्लोज कर लीजिए दोस्तों। तो कुछ इस तरह का डिज़ाइन आपको दिख रहा है। इसमें थोड़ा सा फोटो को हम और छोटा कर लेते हैं और इस शेप में हम डाल लेते हैं। दोस्तों बहुत ही अच्छा सा डिज़ाइन तो दिख रहा है, लेकिन ये वर्ड का कलर आपको आ, समझ में नहीं आ रहा है, तो वर्ड का कलर ही हम चेंज कर लेते हैं। सेलेक्ट करके होम में जाते हैं और वर्ड का कलर हम कुछ दूसरे रंग का कर लेते हैं। ये जैसा कि येलो डार्क कर लेते हैं। तो ये दोस्तों कलर भी आपको अच्छा लगने लगा। तो इस तरह से आप ये बैकग्राउंड का डिज़ाइन कर सकते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अब दोस्तों इसमें एनिमेशंस वगैरह लगाने हैं, तो ये डिज़ाइन में आप जा करके बैकग्राउंड्स का स्टाइल आप चूज़ कर सकते हैं और देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों ट्रांजैक्शन का काम है। अब आपको ट्रांजैक्शन में वर्क करने के लिए यहाँ से ट्रांजैक्शंस में गए हम लोग, तो यहाँ ट्रांजैक्शन टू the slide का ऑप्शन कुछ दिख दिख रहा होगा आपको। तो इसमें कौन सा ट्रांजैक्शन आपको अच्छा लग रहा है एक चूज़ करना है, तो यहाँ से सारे पे आप क्लिक करके ऐसा कि देख सकते हैं। जैसा कि मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ तो ये ट्रांजैक्शन कुछ इस तरह का है। ये रिपल पे क्लिक कर रहा हूँ तो ये ट्रांजैक्शन कुछ आपका इस तरह का दिखा रहा है ऐसा, और ये क्लॉकवाइज में कुछ ऐसा दिखाएगा। क्लॉकवाइज तो ज़्यादा बेटर नहीं लग रहा है। ये आपका टाइमिंग वगैरह के लिए है। ये स्विच का देख रहा हूँ मैं, कुछ ऐसा है। और सारे भी देख रहा हूँ इफेक्ट मैं यहाँ से दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसमें ये विंडो का है, ये ये विंडो टाइप का ऐसे, तो ये विंडो का एक्चुअली में थोड़ा सा ठीक लग रहा है। तो इसकी जो है स्पीड ड्यूरेशन हम यहाँ से 1.50 सेकेंड है, तो अब इसको थोड़ा सा बढ़ा करके जैसे साढ़े तीन सेकेंड कर देते हैं। और अब एक बार यहाँ से हम प्ले करके देखते हैं इसको। प्ले करने के लिए आप यहाँ भी प्रीव्यू कर सकते हैं दोस्तों।
कुछ इस तरह का आपको यहाँ से स्लाइड दिखेगा। तो ये दोस्तों ट्रांजैक्शंस विंडोज़ हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया, विंडोज़ अच्छा लगा तो यहाँ पे विंडो का ही सिलेक्शन हमने रख लिया। अब animation आता है, तो animation दोस्तों ओनली फॉर टेक्स्ट और इमेज पे काम करता है। तो दोस्तों टेक्स्ट और इमेज पे वर्क करने के लिए हम लोग animation यूज़ करते हैं और बैकग्राउंड या वर्क करने के लिए ट्रांजैक्शन यूज़ करते हैं। तो animation पे जाते हैं हम लोग और वर्ड को सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ से दोस्तों। अब ये animation का ढेर सारा सिम्बॉल्स आपके पास दिख रहे होंगे, जिसमें इतने सारे animation आपको देख पा रहे होंगे। तो इसमें दोस्तों कौन सा आपको अच्छा लग रहा है, जैसे जूम कर रहे हैं तो कुछ इस तरह का है आपका animation, जैसा कि वाइल कर रहे हैं यहाँ से देखिए कुछ इस तरह का। ये स्वेप है आपका, ये बाउंस है, कुछ इस तरह का करेगा। ये ग्रो एंड टर्न है इस तरह का दोस्तों, ऐसे इस तरह का रेंडम बार है और ये व्हील है आपका इस तरह का, और ये प्लस है ऐसे कुछ आएगा। उसके अलावा ये बाउंस का है दोस्तों, कुछ ऐसे करेगा आपका। और सारे भी बहुत सारे एनिमेशंस आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे। एक जूम का है ऑप्शन दोस्तों, जूम का ये इफेक्ट चेंज कर सकते हैं, जूम आउट कर सकते हैं, फ्रॉम सेंटर की तरफ है और ये सेंटर, सेंटर की तरफ ये जाएगा, ये आउट कॉर्नर की तरफ, ये ऑब्जेक्ट की तरफ ही जाएगा दोस्तों। तो यहाँ से आप कर सकते हैं। ये जूम का रहने देते हैं दोस्तों, और इसमें जो है एक इफेक्ट लगा लेते हैं। इसमें जैसे सैप्स का देखते हैं, ये कुछ इस प्रकार का है दोस्तों। तो ये जूम का थोड़ा सा हम ड्यूरेशन बढ़ा लेते हैं दोस्तों, यहाँ से डेढ़ सेकंड कर लिए। उसके बाद यहाँ से फ़ोटो को सेलेक्ट किए और फोटो में गए हम लोग, animation में गए। तो animation में जाने के बाद फ़ोटो के लिए एक animation जैसे ले लेते हैं, ये वाला जूम देखते हैं इस तरह का, ये बाहर की तरफ फेस है, ये कुछ इस तरह का, और इसका साइज़ थोड़ा सा ड्यूरेशन हम बढ़ा देते हैं जैसे अढ़ाई सेकेंड। अब दोस्तों हम इसको प्ले करके देख सकते हैं। प्ले करने के लिए आप यहाँ से animation पेन ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो animation पेन पे जाना है आपको और यहाँ से प्ले बटन का ऑप्शन दिख रहा है, तो यहाँ से भी प्ले करके आप इसको देख सकते हैं कि आपका animation कैसे वर्क कर रहा है। तो कुछ इस प्रकार का animation आपका वर्क कर रहा है दोस्तों। अब दोस्तों मान लिया जाए इसको अगर आपको फुल स्क्रीन में देखना हो तो फुल स्क्रीन में देखने के लिए आपको जाना होगा स्लाइड शो में ऑप्शन में, और यहाँ तो बिगिनर से स्टार्टिंग हो जाता है, एफ फाइव प्रेस कीजिएगा तो दोस्तों ये आपका फुल स्क्रीन में ये स्लाइड आपका चल करके दिखेगा। कुछ इस तरह का आई आई सी टी कंप्यूटर ज्ञान और ये सॉरी world computer ज्ञान, और कुछ इस तरह का फोटोज़ आपको यहाँ पे आता हुआ नज़र आएगा दोस्तों, इस तरह का ये डिज़ाइन। तो ऐसा animation आप आसानी से बना सकते हैं ऑन the ये जो है कि कोई एडवर्टाइजमेंट के लिए दोस्तों। तो वीडियो कैसा लगा दोस्तों ये ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, have a nice day, bye bye.